हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करते हैं कि बहुत ही अच्छे से होंगे। तो फ्रेंड्स, वीडियो में आगे बढ़ने से पहले मैं आप लोगों को सुंदर सुंदर फूल दिखाती हूँ। तो फ्रेंड्स, कुछ दिन पहले मैं इनकी शॉपिंग की और वीडियो बनाकर आप लोगों के साथ शेयर भी की हूँ। तो फ्रेंड्स, कुछ पौधों को हमने लगाया, कुछ भी बाकी हैं, तो धीरे धीरे इन सभी पौधों को मैं लगा दूँगी। वैसे विंटर सीजन में जब नए नए पौधे लगते हैं तो काम ज़्यादा बढ़ जाता है। तो फ्रेंड्स, आज मैं तुलसी के पौधे के ऊपर बात करूँगी कि हम सर्दियों में तुलसी के पौधे को किस तरह से बचाएँ। तो फ्रेंड्स, मैं अपनी तुलसी की केयर कैसे करती हूँ, ये सब आप लोगों के साथ शेयर करूँगी। तो फ्रेंड्स, ज़्यादा बात न करते हुए चलिए अब चलते हैं तुलसी के पौधे के पास। तो फ्रेंड्स देखिए, ये है मेरी तुलसी और बिल्कुल घनी है, कोई दिक्कत नहीं इनमें है, क्योंकि मैं देख रेख इनकी बराबर करती रहती हूँ। और ये देखिए इनकी फूल है। तो फ्रेंड्स, इनकी फूल को नहीं रखना चाहिए, हटा देना चाहिए, क्योंकि फ्रेंड्स अगर इन, इनकी फूल को हम छोड़ देते हैं ना, तब भी हमारी तुलसी जो है सूखने लगेगी, क्योंकि सारी एनर्जी जो है ये बीज को बनाने में लगा देंगी, इसलिए इनकी फूलों को तोड़कर हटा देना चाहिए। तो फ्रेंड्स, कुछ फूलों को देखिए हमने जो है तोड़कर हटा दिया है। तो जब जब इनमें फूल निकलते रहते हैं फ्रेंड्स, तो मैं हटाती रहती हूँ, क्योंकि यहाँ पे मैं बराबर सुबह की टाइम आती हूँ जल देने के लिए। तो फ्रेंड्स, अगर हम ज़्यादा पानी देते हैं ना, तब भी जो है पत्तियाँ पीली हो जाएंगी, धूप नहीं मिलेगी तब भी पीली हो जाएंगी, या फिर ढेर सारे गंदगी इनके ऊपर रहेंगी, कीड़े रहेंगे तब भी इनकी पत्तियाँ पीली हो जाएंगी। तो फ्रेंड्स, मैं आपको बता दूं कि इनमें ज़्यादा पानी भी नहीं देना है। और वैसे भी सर्दी के मौसम में धूप कम आती है, लेकिन इन्हें ऐसी जगह रखिए जहाँ पे बराबर धूप इन्हें दो चार घंटे की मिल सके। तो फ्रेंड्स, मैं बिल्कुल रेलिंग के सामने इन्हें रखी हूँ और सुबह की धूप इन्हें अच्छी खासी मिल जाती है, इसलिए मेरी तुलसी जो है बिल्कुल <clears throat> स्वस्थ है। तो फ्रेंड्स, इस पॉट में जब मैं इन्हें लगा रही थी तब वीडियो बनाकर शेयर भी की हूँ। और आज मेरी तुलसी जो है काफ़ी बड़ी हो चुकी है और इनमें मैं जल देती हूँ, लेकिन फ्रेंड्स मैं जल बहुत ही हिसाब से देती हूँ, ज़्यादा इनमें नहीं देती हूँ, क्योंकि अगर ज़्यादा पानी देंगे ना तो तुलसी हमारी जो ख़राब हो जाएगी, इनमें फंगस लग जाएंगे। इसलिए फ्रेंड्स पानी को बहुत ही कम देना चाहिए। तो फ्रेंड्स, मैं आपको दिखाती हूँ कि मैं कितना पानी इनमें देती हूँ। ये देखिए छोटी सी गिलास है, तो फ्रेंड्स इसी गिलास से जो है मैं इनमें जल देती हूँ। तो फ्रेंड्स, ज़्यादा नहीं देना चाहिए पानी, बहुत ही हिसाब से इनमें पानी देना चाहिए। और समय समय से इनकी गुड़ाई और ऑर्गेनिक खाद जैसे वर्मी कंपोस्ट हुआ, गोबर की खाद हुई, ये या पत्तियों की खाद, ये सब इनमें देना चाहिए। तो फ्रेंड्स, धूप की भी ज़्यादा ज़रूरत पड़ती है इन्हें, और इन इनमें जो है धूल कचरे अगर लग जाते हैं तो कीड़े भी ज़्यादा करके पैदा होने लगते हैं, इसलिए जो है इन्हें ऑर्गेनिक पेस्टिसाइड का भी इस्तेमाल इनके ऊपर करना चाहिए और इनकी पत्तियाँ बिल्कुल साफ़ रहें। और जब इनकी पत्तियाँ जो है बिल्कुल साफ़ रहेंगी तो कीड़े मकोड़े जो है बहुत ही कम लगेंगे। इसलिए फ्रेंड्स थोड़ा बहुत जो ध्यान देना चाहिए सर्दी के मौसम में।
तुलसी के पौधे को ओस से भी बचाना चाहिए, क्योंकि फ्रेंड्स अगर ज़्यादा इनके ऊपर ओस पड़ती है तब भी जो है तुलसी का पौधा ख़राब हो जाएगा। इसलिए फ्रेंड्स इन्हें किसी प्लास्टिक या फिर सूती कपड़े से या फिर कोई छोटा सा नेट लेकर जो है इन्हें ढक देना चाहिए ताकि इनके ऊपर जो है ओस न पड़े। तो फ्रेंड्स यही सब बातें हैं और ज़्यादा कुछ नहीं, बस हिसाब से जो है आप इनकी देख रेख करेंगे ना तो तुलसी का पौधा आपके गार्डन में सालों साल बने रहेंगे। जैसे कि मेरे गार्डन में इस तरह से तुलसी का पौधा पड़ा रहता है। तो फ्रेंड्स मैंने इन्हें जो है बिल्कुल सामने रखा है जहाँ पे इन्हें दो चार घंटे की सुबह की धूप मिल जाती है। तो फ्रेंड्स फिर मिलते हैं आप लोगों से नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।